हेलो एवरीवन, I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी सी चटनी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बनाई हूँ मैंने करौंदे से। ये वाला करौंदा आप मार्केट में मिल रहा है, इस समय भी मिल जाएगा, तो आप इसको ला सकते हैं। बट हरा वाला भी मिलता है सेम ग्रीन कलर का, और ये देखिए कलरफुल रहता है, तो मैंने इसे ही लिया था, मुझे यही अच्छा लग रहा था। तो इसके साथ हम क्या क्या ऐड करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। इसके साथ ऐड करने के लिए हमें धनिया पत्ती ले लेनी है, धनिया पत्ती, फिर स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हींग ले लेनी है और एक चुटकी जीरा ले लेना है, और तीखा आप अपने अनुसार ले सकते हैं। इस तरीके के धनिया को आपको थोड़ा सा बारीक सा कट कर लेना है, क्योंकि धनिया पत्ती अगर बारीक सा कट करके ऐड करें, चटनी वगैरह कोई भी चीज़ अगर आप बना रहे हो तो उसका पेस्ट बहुत ही बारीक और स्मूथ सा बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इस तरीके से धनिया पत्ती को थोड़ा सा बारीक, थोड़ा बड़ा भी रहेगा तो चलेगा, ज़्यादा बड़ा ना रहे, बट इस तरीके से कट कर लेंगे। और सेम धनिया पत्ती जिस तरीके से हमने कट की है उसी तरीके से हमें मिर्च को भी 2-3 टुकड़ों में कर लेना है। तो मैं चारों मिर्च इस तरीके से, मुझे तीखा चाहिए था तो मैंने 4 मिर्च ऐड किए थे, बट बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं तो आप 1 मिर्च ऐड करें, क्योंकि बच्चों को तीखा नहीं पसंद होता है। तो उसके बाद हम मिक्सी के जार में इसे ट्रांसफ़र करेंगे, या फिर अगर आपके पास सिलबट्टे हों तो आप सिलबट्टे पे भी इसे पीस सकते हैं, बहुत ही यमी बनते हैं। लेकिन सिलबट्टे पे पीसते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि करौंदे को थोड़ा सा काट लेना है, क्योंकि सिलबट्टे पे पूरी तरीके से पिसा नहीं जाएगा। तो इस तरीके से मिक्सी के जार में सारी चीज़ें ऐड करके करौंदे को, सारे करौंदे हमें ऐड नहीं करने हैं, क्योंकि हमें थोड़ी ही चटनियाँ बनानी है, ज़्यादा चटनियाँ नहीं बनानी, तो हम थोड़े से बचा लेंगे, बाद में यूज कर लेंगे। तो थोड़े से इसमें ऐड कर लेंगे। उसके बाद इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के पहले इसे सबसे पहले ध्यान दें कि थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दें। तो थोड़ा सा पानी ऐड करने पे इसका पेस्ट और भी मुलायम और बहुत गाढ़ा इस तरीके का बनता है और बहुत ही यम्मी लगता है। तो एक बार खाने के साथ अगर ये चटनियाँ मिल जाएँ तो खानों का स्वाद भी बढ़ जाता है। तो आप ये चटनियाँ एक बार ज़रूर बनाएं घर में, हर किसी को पसंद आएगी। चटनी किसको नहीं पसंद आती है, बट बच्चे पा जाते हैं तो चटनी चावल रोटी जो भी मिल जाए वो मन से खाते हैं। तो आप भी एक बार इस चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगली वीडियो कुछ मज़ेदार लेके मिलूंगी, तब तक ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं, बाय बाय।